कि हलो फ्रेंड आज हम गुल्मोर सीरीज का इंग्लिश का थार्ड लेशन अच्ट कर गए और यह बहुत इंटरस्टिंग लेशन है तो इस लेशन का नेम है रेंडॉल्फ द रेंडियर, रेंडियर मितलब होता है हरन, और जो जिसका नाम है रेंडॉल्फ, खिरन, रेंडॉल्फ वाज रेंडियर, रेंडॉल्फ क्या था, एक रेंडियर था, means एक खिरन था, and he was very shy बहुत शर्मिला था he was very shy बहुत ही शर्मिला था कुछ बच्चे रहे थे न very shy रहे थे कोई अगर उनके पास relatives आते हैं तो उनके सामने नहीं जाते हैं उनसे बाते नहीं करते like that ये रेंडॉल्फ था the other reindeer बाकी के हिरन जो थे टोटेट लोटेट मीज़स ran slowly प्रोटेट तोगेधर और एक साथ वो प्रोटेट करते थे थे ran slowly येंशन प्रएटा और merely भी merely का मतलब happily happily साव मिलके एक साथ प्रोटेट करते थे slowly walking करते थे they lifted their heads they lifted their heads और वो लोग उनका हेड भी उपर रखे चलते थे and toast their antlers antlers means he کو यहां पर antler से इन सभी चुझे को antler कोलते होल के और यह antlers हो क्या करते थे टोस्य कर तेते टोस्य ते यह antlers from side to side either with the left to right right to left okay Randolph stood quietly बुट यह रिंडल्फ वेरी शाय था इसलिए वह हमेशा कोईटली स्टूड रही था था, ठाल खड़ा रही था, शांत खड़ा रही था. वह इसका हेड क्या करते था? दाउन करते था, निछ रह था था. वह पुट इस हेड दाउन, निछ रह था, बिकॉज ये रेंडल थाए शाय, and nibbled the small plants on the ground and nibbled the small plants on the ground और ground पे जो छोटे-छोटे plants उसको nibbled करता था नीबल का मतलब होता है खाना मगर के सा छोटे-छोटे तुकडो में खाना चोटे-छोटे तुकड़े आपने क्या अगर-अगर कुछ चीजे आपको अच्छे नहीं लगती मामे ने बनाए तो उसको क्या करते है आप निबल करते हैं छोटे छोटे चोटे गवाइट लेकर खाते हूँ और ममी फिर उसको डाट और शाव्टेड करते हैं खा जल्दी खा जल्दी ओके like that here यहां पर दोनों चीज़े करेंगे हम लेसन का मिनिंग भी लेगे और हाउ टुरीड देखेंगे हम तो से यू आर तू शाय अरे बहुत आप शर्मिल शर्मिले हो यू आर तू शाय बहुत याप शर्मिल हो रेंडॉल शावटेड दो आदर रेंडियर बाकी सब रेंडियर ने उसको चिलाया बोले आरे रेंडॉल इतना शाय मत बनो रेख बहुत शर्मिले हो as they played in the woods और वो woods में खेल रहे थे woods का मतलब जंगल में ऐसी place जहाँ पर many trees है उस place को हम बहुत सारे trees है उसे हम क्या बलते है woods देखो यहाँ पर many भी है woods का मतलब a place ऐसी जगा with many trees जिस जगाँ पर बहुत से trees है उस place को हम woods बलते है और यह सभी उस place पे खेल रहे थे be a show up like us हमारे जैसे show up करो show up का मतलब दिखावा करो someone who likes to show others दूसरे को बता ना है that he or she is very good हम बहुत अच्छे है आईशे show करना उसको बलते show up जैसे कि आप कुछ compose यह वो लाते की नहीं तो हम आप friends को बते है जैसे show up करते की नहीं आप लोग like that okay be a show up like us okay हमारे जैसे show up करो उसके बाद में क्या होता है but यह जो रेंडॉल्फ ही नहीं but रेंडॉल्फ went on nibbling the plant but रेंडॉल्फ निकल गया plant को nibbling करने के लिए okay खाने के लिए he did not look up मगर उसमें जब उसके सभी friends ने उसको data be a show up हमारे जैसे रहो okay फिर भी उसने he did not look up उसने उपर नहीं दिखा shy था very shy था वो नहीं दे सकता उसके पास confidence भी नहीं था आप बच्चे हो ना आप बच्च कुछ बच्चों की confidence नहीं रहते तो वो भूरी शाय रहते लोग शर्मीले रहते लोग के साथ बातें नहीं करते हैं far away दूर बहुत दूर he could hear some children अरे हाँ is your rindolphina उसने कुछ बच्चों की some children की आवा सुनी could hear some children कहां से far away थोड़ा दूर आंतर से उसने कुछ बच्चों की आवा सुनी they were shouting and playing they were shouting and playing shouting and playing चिला रहते और खेल भी रहते वो सभी बच्चे चिला भी रहते खेल भी रहते हम जब खेलते हैं ना तो उसकर चिलाते भी तो मज़ा आते ना खेलने में स्रिप cool वो quietly हम खेल ले तो मज़ाएगी नहीं मज़ाएगी तो दोई बच्चे शॉटिंग भी कर रहे थे और प्लेइंग भी कर रहे थे तो मिनिट करें यहां पर दिया है आपको लाइडिंग डाउन आ रहे थे और श्मूथली ओकी फ्रॉम तो दॉटम ओकी हील्साइड के उपर का जो पाट उसको टॉब खुणते तॉप से sliding down करते हो बॉटम प्या रहते हैं इसल रहते हैं नीचे उपर इस लेके नीचे तर सिसल रहते हैं उसको बहुते sliding down तो देखो यहां पर क्या बोले उन्होंने they were sliding down okay moving fast smoothly from the top of the hill okay to the bottom the snowy hillside जेखो वो hillside थे वो snowy hillside थे means वो hill पे पुरा बर्फ था और उस बर्फ पे sliding down करते थे top जाके hill के top पे जाके ते ते और वहां से moving fast होते थे और smoothly fast होके नीचे आते थे ओके अब देखो क्या फिर जैसे आप garden में करते हो sliding sliding पे okay आप उपर के बाप आप उपर जाते हो और उपर से फिर नीचे आ जाते हो like that sliding down okay but see यहां पर क्या हुआ I want to join I want to join my friends and those children अरे मुझे भी ना मेरे friends के साथ जाना है उनको join होना है and those children वो जो बच्चे shouting and playing कर रहे sliding down कर रहे उनके साथ भी मुझे खेलना है सेड रेंडॉल्फ रेंडॉल्फ खुद को बुला but I am too shy मैं तो बहुत शेर मिला हूँ but I am too shy मैं तो बहुत शेर मिला हूँ but I want to join my friends मेरे friends वहां पर है मुझे उनको join करना है उनके साथ playing करना है shouting करना है और साथ-साथ जो बच्चे हिल साइड पर है उनको भी मुझे join करना है but I am too shy मैं बहुत शेर मिला हूँ okay फिर क्या हुआ देखो Randolph continued to nibble the small plant on the ground जो ground पे जो small plant थे वो nibbling कर रहा था continue continuous काती चल रहा था काती चल रहा था स्मॉल स्मॉल बाइट लेके स्मॉल प्लांट खा रहा था जो ground पे जो small plant थे उसको nibbling करते वो चल रहा था his head was down और उसका head naturally nibbling कर रहा है तो head to down होगा ना निचे था शर मिला था ना शाय था confidence नहीं था इसलिए head हमेंचे down था तो he found several things on the ground देखो so he found उसने देखा several things on the ground उसने तो ground पे so many things देखा चीजे देखे बहुत सारे चीजे देखे first देखो सबसे पहले he saw a woolen hat सबसे पहले उसको woolen hat देखी अभी जब woolen hat देखी उलन है तो पता है आपको winter season में हमारे head को chill से protect करते हैं उससे woolen hat करते first woolen hat देखा next he found a mitten आरे हाँ बात में उसको मीटन देखा मिटन माले में मिटन का मतलब यहां पर आपको दिया है मैं आपको बताता हूँ त्योंकर मिटन का मतलब बताए एक गलू आईसे गलू हम पहिंते हैं हाथ में without finger देखो गलू आईसे है कि जिसको finger नहीं है मगर यह मीटन to keep the hand warm हमारे hands ऊपदार रखते हैं कहां से गरम रखते हैं इस चीज को हम मिटन करते हैं जिसको finger नहीं रहते हैं के चीजह को पहिंदे हैं तक देंट उसके में उसने लॉंज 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 कार देखे हो इसको लॉंज कार्प वह हहम य्यूज करते हैं यह हो गया हुए इस सब चिजह देखा उसने देखो यह हो गए सब से पहले उलन है उसके पात में यह हो गए उसके गिलोज इस देखा और क्या हो का है All at once Suddenly All at once Suddenly Okay Randolph's nose began to twitch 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 means Began to twitch His head He held his head high उसने उसका Head उपर लिया तर उपर लिया Okay Head high किया His head high And began to look around And Began to look around इदर उदर देखने लगा Look around उसके साइड इदर उदर देखने लगा कि क्या है रहे क्या है तो क्या देखा उसने He saw a little boy उसने एक छोटा सा बच्चे देखा Lying गिरा हुआ था Okay Lying गिरा हुआ था By the side of his slage और कहां पर गिरा हुआ था उसकी जो slage है Slage का मतलब क्या होता है देखिए यहां पर हमें दिया है किताब में तो हम देखेंगे Slage का मतलब होता है A vehicle I see a vehicle That moves on the snow और ice जो बर्फ या ice पे चलने वाली vehicle को हम slage गोते है और इस slage के side में यह बच्चा गिरा हुआ था He saw Randolph में देखा A little boy lying by the side of his slage देखा एक छोटा सा बच्चा उसके slage के side में गिरा हुआ था Okay और क्या हुआ देखेंगे आगे चलो क्या हुआ रहे क्या हुआ The boy lay on the ground Ground पे गिरा हुआ था Near the trees आज उबाजो में सब जार थे जार के नजजिक वो Ground पे वो बच्चा गिरा हुआ था He looked sad He looked sad बहुत उदास दिक रहा था He looked sad और देखो बहुत ही उदास दिक रहा था I can't walk I can't walk I can't walk मैं नहीं चल सकता I have hurt my leg मेरे leg को मेरे पहर को लग गया है I have hurt my leg मेरे leg को लग गया है The little boy cried जोर जोर से चला रहा था ता के रू रहा था Redolph nailed down Nailed down means sat on his knee उसके घुटनों पे Redolph नीचे बैटा जूख गया एक देखो Redolph के यहां पर Nailed down बोल दे Sat on his Knee देखो Knee पे वो जहां बैट गया Redolph Nailed down और बोला Don't be sad Aray don't be sad दुक्की मत हो रहे बिटा दुक्की मत हो Don't be sad I will help you I will help you Aray मैं आपको मदद करूँगा ना Don't be sad I will help you मैं आपको मदद करूँगा He said कुन बोला Redolph बोला Climb Climb on my back चलो मेरे पीट पे वो Climb हो जाओ चड़ जाओ And Climb on my back And I will take you home चलो मैं आपको घर पे लेके जाओगा I will take you home मैं आपको आपके घर पे लेके जाओगा आगे क्या हुआ देखो फिर क्या किया इस बच्चे ने The little boy slipped his arms around the reindeer's neck Reindeer's की जो नेके उसके आराउंड में उसके उस बच्चे ने उसके आप slipped किया में पकड के रखी घर लिया Slip his arms घर लिया Arms around the reindeer's neck reindeer के नेक के नेक को उसके आपको ने घर लिया Slipped किया And Climbed on his back Climbed on his back और reindeer के Okay Randolph के उपर उसके पीट के उपर चड़ गया Very soon बहुत ही जल्दी Very soon बहुत जल्दी He was back home safely ओ छोटा बच्चा उसके घर पे फिर से वापस आ गया मगर कैसा safely में सुरोक्षित आ गया क्योंकि Randolph ने उसको बहुत केरफुली उसके घर पे उसको ट्रॉप किया The little boy thanked Randolph और उस चोटे बच्चे ने रेंडॉल का ठैंक बुला Thank you, thank you very much आपने मुझे यहाँ पर लाया You are a hero आप तो hero हो He said जो इस बच्चे ने Randolph को hero बुला तो Randolph को conference बढ़ गया और देखो क्या हुआ फिर यहाँ पर This made Randolph so happy उस बच्चे ने बुला ना You are a hero उस बच्चे ने यह भी बुला You are my hero Because आपने मुझे मेरी life safe की तो Randolph बहुत happy होगा है That he lifted his head और उसने Randolph ने उसका head ऊपर किया And toesed his antler और उसने उसके antler toes के Okay, side from side to side Left to right Right to left I say And happily, happy होगा है Because उसको feel होगा है कि Yeah, मैंने कुछस तभी अच्चा किया Just like the other reindeer बाकी reindeer जैसे ना उसके antler क्या करते थे Toes करते थे ना Like that किया And उस दिन से Randolph को confidence आगा है And वो हमेशा उसका head ऊपर करते चलता था So हमेशा बच्चों याद रखना है Don't be shy Shy नहीं बनना है And हर चीज करने की कोशिश करना है याद रखना है Okay So यह हमारा lesson यहीं पर कतम हो गया है और इसके जो भी question Answers रहेगे वो हम next video में देखेगे So all of you Thank you So all of you